नमस्कार दोस्तों, The_Learner_Point में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में अपन करेंगे पर्यावरण अध्ययन के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो कि पीछे के टेट के एग्जाम में आए हुए हैं। ये 30 प्रश्न दोस्तों अत्यंत महत्वपूर्ण है। आप लाइव चैट में यहाँ रिप्लाई देना, देखना आप 30 में से कितने सही कर पाते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि प्ले लिस्ट में जाकर आप चेक करना दोस्तों, इससे पहले 4 क्लास मैं ले चुका हूं। पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में रबी की फसल है धान, चना, गेहूं, मक्का, मक्का धान या चना गेहूं। तो दोस्तों सीधा सही है, रबी की फसल कौन सी है इनमें बताइए जल्दी से। तो चना और गेहूं हो जाएगा दोस्तों। ये दोस्तों रबी की फसल के अंतर्गत आते हैं और इनकी बुआई दोस्तों अक्टूबर से जनवरी के मध्य होती है। तो ध्यान रखना, अक्टूबर से जनवरी के मध्य इनकी बुआई होती है। नेक्स्ट है, पौधों को वायुमंडल का शुद्धिकारक कहा जाता है क्योंकि इसमें होती है श्वसन की क्रिया, वाष्पोत्सर्जन की क्रिया, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया या ये सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बताइए आप जल्दी से। पौधों को वायुमंडल का शुद्धिकारक कहा जाता है क्योंकि, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि इनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पाई जाती है। इस कारण दोस्तों पौधों को वायुमंडल का शुद्धिकारक कहा जाता है। और दोस्तों पौधे हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस शोषण के रूप में ग्रहण करके और हमें ऑक्सीजन देते हैं। नेक्स्ट है, तरुण भारत संघ के राजेंद्र सिंह को किस कार्य के लिए मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तरुण भारत संघ के राजेंद्र सिंह को किस कार्य के लिए मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया? जल संरक्षण, सामुदायिक वानिकी, वनों के संरक्षण या सौर ऊर्जा। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जल संरक्षण के लिए दिया गया था दोस्तों। राजेंद्र सिंह को, तरुण राजस्थान संघ के राजेंद्र सिंह को जल संरक्षण के लिए दोस्तों मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था दोस्तों। और ये दोस्तों मैग्सेसे पुरस्कार है, इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। और दोस्तों ये जो राजेंद्र सिंह है इनको जल पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है 124 नंबर, कौन सी गैस अधिकतम वायुमंडलीय तापमान वृद्धि के लिए उत्तरदायी है? Chlorofluorocarbon, methane, carbon dioxide या नाइट्रस ऑक्साइड। तो देखिए दोस्तों 124 का जल्दी से बता दीजिए कौन सी गैस अधिकतम वायुमंडलीय तापमान वृद्धि के लिए उत्तरदायी है। तो देखिए दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड गैस है दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस।
नेक्स्ट प्रश्न है, घरेलू मवेशी तथा भेड़ किस हरित गृह गैस के उत्पादन के लिए उत्तरदायी हैं? ओजोन, नाइट्रस ऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन या मीथेन? तो 125 का जल्दी से बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा घरेलू तथा भेड़ मीथेन उत्पादन के लिए। किसके लिए? मीथेन उत्पादन के लिए दोस्तों उत्तरदायी है। मवेशियों की दोस्तों जुगाली करने की जो प्रक्रिया है उसे दोस्तों मीथेन का उत्सर्जन होता है, तो ध्यान रखना। मवेशी तथा भेड़ ये होती है दोस्तों, ये जुगाली करती है ना, उससे दोस्तों मीथेन का उत्सर्जन होता है। नेक्स्ट 126 नंबर, वनों के कटान के प्रमुख परिणाम हैं वन्य प्राणियों के प्राकृतिक आवास का विनाश, जल चक्रण पर प्रभाव, मृदा अपरदन। तो उपरोक्त में से कौन सा सही है? केवल एक, एक व दो, केवल थर्ड और सेकंड, थर्ड व फोर्थ। तो कौन सा होगा इसका राइट आंसर जल्दी से बता दीजिए। तो इसका राइट आंसर दोस्तों उपरोक्त सभी हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों वनों के कटान के कारण यानी जिसे वनोन्मूलन भी कहते हैं, इसके कारण दोस्तों वन्य जीवों के प्राकृतिक आवास का विनाश होता है, जल चक्रण पर भी दोस्तों प्रभाव पड़ता है और मृदा अपरदन में दोस्तों वृद्धि होती है और वायुमंडल में दोस्तों CO2 की मात्रा बढ़ती है। किसकी? CO2 की मात्रा बढ़ती है। नेक्स्ट 127 नंबर, नदी मुहानों के लक्षण है ताज़ा एवं खारा जल, समृद्ध जैव विविधता, अधिक उत्पादकता या ये सभी। तो 127 का जल्दी से बता दीजिए। इसका राइट आंसर सभी हो जाएगा दोस्तों, यानी ताज़ा एवं खारा जल, समृद्ध जैव विविधता, अधिक उत्पादकता, ये सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है, खाद्य श्रृंखला द्वारा खाद्य रसायनों की निरंतर बढ़ती मात्रा क्या कहलाती है? पारिस्थितिकी संतुलन, जैव सांद्रण, खाद्य स्तर या जैव अपघटन। तो देखिए दोस्तों जैव सांद्रण कहलाती है। क्या कहलाती है? जैव सांद्रण। यानी दोस्तों खाद्य श्रृंखला के एक पोषण स्तर से जो दूसरे पोषण स्तर तक घातक रसायनों की निरंतर बढ़ती मात्रा होती है उसे दोस्तों जैव सांद्रण कहते हैं। नेक्स्ट है, केदारनाथ अभ्यारण्य निम्न में से किसके लिए जाना जाता है? बाघों के लिए, हाथियों के लिए, पक्षियों के लिए या कस्तूरी मृग के लिए? तो देखिए दोस्तों उत्तराखंड में जो केदारनाथ अभ्यारण्य है दोस्तों ये कस्तूरी मृग के लिए जाना जाता है। किसके लिए? कस्तूरी मृग के लिए। नेक्स्ट है, किस मृदा में जल धारण क्षमता अधिक होती है? दोमट, बलुई, चिकनी या बारीक बालू? तो देखिए दोस्तों किस मृदा में जल धारण क्षमता अधिक होती है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चिकनी मृदा। क्या हो जाएगा? चिकनी मृदा।
चिकनी मृदा में दोस्तों जल धारण की क्षमता सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों दोस्तों भारत में हरित क्रांति का जनक आपको पता ही है, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है दोस्तों। और दोस्तों डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को दोस्तों भारत का हरित क्रांति का जनक भी कहा जाता है और इन्हीं की बदौलत दोस्तों 1960 के दशक के अंतिम वर्षों में भारत में हरित क्रांति सफल हो पाई। नेक्स्ट है, बर्फ पर अंडे देने वाला पक्षी है Arctic tern, hummingbird, albatross, penguin. तो 132 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बर्फ पर अंडे देने वाला पक्षी है पेंगुइन। कौन सा है? पेंगुइन। नेक्स्ट है, आर्टिक आर्टिक मरुस्थल किसका दूसरा नाम है? आर्टिक मरुस्थल किसका दूसरा नाम है? टुंड्रा, सवाना, टेगा या स्टेपीज। तो दोस्तों आर्टिक ये मरुस्थल है, ये टेक टुंड्रा का उदाहरण है। किसका है? टुंड्रा, ध्यान रखना टुंड्रा का, ठीक है। नेक्स्ट है, मीजोजोइक युग निम्न प्राणियों का युग माना जाता है। उभयचर जीवों का, सरीसृप जीवों का, पक्षियों का, स्तनधारी जीवों का। मीजोजोइक युग निम्न प्राणियों का युग माना जाता है, उभयचर जीवों का, सरीसृप जीवों का, पक्षियों का, स्तनधारी जीवों का। तो देखिए दोस्तों इसका 134 का राइट आंसर हो जाएगा, मीजोजोइक युग है ये सरीसृप जीवों का युग माना जाता है। किसका? सरीसृप जीवों का। नेक्स्ट है, चेरनोबिल दुर्घटना किससे संबंधित है? भूस्खलन, भूकंप, नाभिकीय दुर्घटना या अम्लीय वर्षा। तो दोस्तों ये नाभिकीय दुर्घटना थी, चेरबो चेरनोबिल दुर्घटना। बता देता हूँ 26 अप्रैल की बात है दोस्तों, 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी। कब? 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को दोस्तों तत्कालीन सोवियत संघ के यूक्रेन क्षेत्र में दोस्तों चेरनोबिल परमाणु संयंत्र में एक विस्फोट हुआ था। यह नाभिकीय दुर्घटना थी। 136 नंबर है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पर्यावरण संरक्षण को प्रत्येक नागरिक के मौलिक कर्तव्य के रूप में पहचान कराता है? अनुच्छेद बयालीस, अनुच्छेद अड़तालीस ए, अनुच्छेद इक्यावन ए या अनुच्छेद 20। तो दोस्तों इक्यावन ए करवाता है, इक्यावन ए। नेक्स्ट है, वन संरक्षण अधिनियम के अनुसार किसकी खेती गैर वन्य गतिविधि है? चाय, रबड़, शहतूत या ये सभी। तो एक सौ सैंतीस का देखिए दोस्तों, वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत दोस्तों चाय, रबड़ तथा शहतूत की खेती गैर वन्य गतिविधि है, तो ये सभी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, वायुमंडल का कौन सा भाग प्रकाश की पराबैंगनिक किरणों को पृथ्वी की सतह पर लाने से रोकता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यानी अल्ट्रावायलेट किरणें हैं उनको रोकने का काम कौन सी ये मतलब करता है? समताप मंडल, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल या आयन मंडल।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों समताप मंडल। बता देता हूं दोस्तों, समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। कौन सी परत? ओजोन परत। दोस्तों ये ओजोन परत है, ये सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों को रोकने का काम करती है, यानी सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकती है दोस्तों। और ओजोन परत है दोस्तों, ये सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरो कार्बन के कारण दोस्तों ये क्षीण होती जा रही है और धीरे धीरे सूर्य की पराबैंगनी किरणें दोस्तों पृथ्वी पर आ रही है, जिससे चर्म रोग बढ़ते जा रहे हैं। नेक्स्ट है एक सौ उनचालीस नंबर, भूतापीय ऊर्जा किस प्रकार का संसाधन है? पारंपरिक, नवीनीकृत, अपारंपरिक, अपारंपरिक, अनवीनीकृत, अपारंपरिक, नवीनीकृत, पारंपरिक, अनवीनीकृत। तो एक सौ उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों भूतापीय ऊर्जा अपारंपरिक नवीनीकृत ऊर्जा है, अपारंपरिक नवीनीकृत ऊर्जा, ध्यान रखना। एक सौ चालीस नंबर है, जल चक्र को नियंत्रित करता है घास स्थल, वन, प्लवक, उपरिरोही, उपरिरोही। तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों, यानी वन है वो करता है दोस्तों जल चक्र को नियंत्रित। एक सौ इकतालीस नंबर है दोस्तों, खाद्य, प्रकाश तथा स्थान के लिए अधिक संघर्ष होता है। नज़दीकी संबंधी जातियों के मध्य जो एक ही स्थान पर उग रही हो, नज़दीकी संबंधित जातियों के मध्य जो भिन्न स्थानों पर उग रही हो, दूर से संबंधित जातियों के मध्य जो एक ही स्थान में उग रही हैं, दूर से संबंधित जातियों के मध्य जो भिन्न स्थानों में उग रही हैं। तो एक सौ इकतालीस का राइट आंसर देखिए दोस्तों, उन यानी अधिक संघर्ष उन संबंधित जातियों के मध्य होता है जो, जो एक स्थान पर उग रही है। तो देखिए जो एक स्थान पर उग रही है, देखिए इसमें कौन सा है, ये दूर से संबंधित जातियों के मध्य जो एक स्थान पर उग रही है। नेक्स्ट देखिए, सभी बच्चों को पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण तथा सिखाने के लिए प्रत्येक शिक्षण कक्षा में आवश्यक है संज्ञानात्मक आयु उपयुक्त पाठ्यक्रम, अनुकूल तथा धमकी रहित परिवेश, स्कूल आधारित आंकलन तथा आख्या आख्या प्रस्तुत करना या उपरोक्त सभी। तो जल्दी से बताइए। तो एक सौ बयालीस का राइट आंसर चार नंबर हो जाएगा दोस्तों, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, पर्यावरण अध्ययन के सीखने के मुख्य प्रशिक्षण संकेतांक कौन से हैं? पर्यवेक्षण तथा रिपोर्टिंग, अभिव्यक्ति, व्याख्या और वर्गीकरण, पूछताछ, विश्लेषण और प्रयोग या उपरोक्त सभी। तो एक सौ तिरालीस का राइट आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए? यह प्राकृतिक और समाज सांस्कृतिक परिवेश को एकीकृत तरीके से प्रस्तुत करती है। यह शिक्षार्थियों की वैविध्यपूर्ण पृष्ठभूमि की जरूरतों को पूरा करती है। यह वास्तविक कहानियों और घटनाओं को शामिल करती है। यह परिभाषाओं और अमूर्त अवधारणाओं की व्याख्या करने पर ध्यान केंद्रित करती है। तो देखिए दोस्तों, एक सौ चौवालीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। यह परिभाषाओं और अमूर्त अवधारणाओं की व्याख्या करने पर ध्यान केंद्रित करती है।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण हेतु निम्न में से कौन सा उद्देश्य आवश्यक नहीं है? तो 145 का देखिए दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। विज्ञान के आधारभूत प्रत्ययों और सिद्धांतों को रटकर याद कर लेना, ये दोस्तों आवश्यक उद्देश्य नहीं है, बाकी सारे हैं दोस्तों। भौतिक और सामाजिक वातावरण के प्रति संवेदनशीलता विकसित करना, पर्यावरण को खोजने के अवसर प्रदान करना, अवलोकन, मापन, भविष्य कथन और वर्गीकरण जैसे कौशलों का विकास करना। 146 नंबर देखिए दोस्तों, पेड़ों की कटाई घटाती है वर्षा, मृदा अपरदन, भूसंकलन या ये सभी। तो देखिए दोस्तों, पेड़ों की कटाई वर्षा को घटाती है। नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में मानव समुदाय सीखने सिखाने का एक महत्वपूर्ण संसाधन है क्योंकि, तो देखिए दोस्तों इसमें आप बताइए उत्तर एक सौ सैंतालीस का चार हो जाएगा दोस्तों, उपरोक्त सभी अवसर प्राप्त होते हैं, यानी यह वास्तविक स्थितियों में सीखने के अवसर उपलब्ध करवाता है। यह आसानी से उपलब्ध होने वाला संसाधन है। इसमें समझदार और बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं। नेक्स्ट एक सौ अड़तालीस नंबर, भागीरथी नदी का उद्गम स्थल है पिंडारी ग्लेशियर, संतोपथ ग्लेशियर, चोराबारी झील या गंगोत्री ग्लेशियर। तो एक सौ अड़तालीस का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर गंगोत्री ग्लेशियर। नेक्स्ट है, मिनीमाटा रोग प्रदूषण जनित रोग है जो परिणाम है। तो देखिए दोस्तों एक सौ उनचास का राइट आंसर तीन हो जाएगा, औद्योगिक पारा व्यर्थ को पानी में छोड़ने का, यानी औद्योगिक पारा व्यर्थ को पानी में छोड़ने का मिनीमाटा रोग प्रदूषण जनित, देखिए मिनीमाटा रोग प्रदूषण जनित रोग है जो किसका परिणाम है, यानी उद्योग होते हैं बड़े बड़े दोस्तों कल कारखाने, उनके व्यर्थ पानी उसको उसके व्यर्थ पानी को पानी में छोड़ने से होता है ये। नेक्स्ट 150 नंबर है लास्ट, इनको सुमेलित करना है दोस्तों। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, वन्य अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, जल अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी। तो इसका राइट आंसर देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, यानी देखिए ए का दो पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया और वन्य जीव अधिनियम ये दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया गया। वन अधिनियम, वन अधिनियम है दोस्तों ये उन्नीस सौ अस्सी में बनाया गया। जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम ये बनाया गया उन्नीस सौ चौहत्तर में। तो आज की क्लास दोस्तों आई होप आपको अच्छी लगी होगी, यदि अच्छी लगी तो लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना।